हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे भाई। तो आज का जो व्लॉग है ना, बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको बहुत अच्छा लगने वाला है, क्योंकि इस व्लॉग में मैंने बहुत सारी shopping की है अपने कान्हा जी से के लिए, जन्माष्टमी के लिए और राखी के लिए। तो मैं कहाँ से सारा चीज़ें अपने कान्हा जी के लिए ले, लिए लेती हूँ मतलब पूजा से रिलेटेड सामान, वो ही आज इस व्लॉग में शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। और साथ में ना ना मेरा एकादशी का फास्ट भी था तो simple तरीके से मैं कैसे पूजा करती हूँ, क्या खाती हूँ, वही इस वीडियो में मैंने शेयर किया है। तो लास्ट तक ज़रूर बने रहना। तो जैसे कि मैंने बताया, आज है एकादशी तो मेरा व्रत भी है और साथ में आपको एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कर रही हूँ जो अपना मेन दरवाज़ा है उसके बाहर थोड़ी सी कहते हैं ना, या तो रंगोली बनाओ मतलब एक जो होता है ना अपनी डेली पूजन ज़रूर करना चाहिए, जो भी शुभ दिन हो वो। सबसे मेन अपना यही होता है, पूजा घर में भी पूजा करो, लेकिन कहते हैं ना कुछ जगह अपने घर की इतनी शुभ होती है कि इनकी भी पूजा हमें करनी चाहिए, इन, इनको भी हमें सजा के रखना चाहिए। तो एक होता है दहलीज, जो एक अपनी किचन होती है मतलब रसोई घर, और दूसरा अपना पूजा घर, तो देखो वहाँ पे होते ही हैं भगवान जी। तो मैंने ना simple तरीके से, वैसे तो छोटी सी रंगोली भी बनाओ तो बहुत शुभ होता है, लेकिन simple तरीके से दोनों साइड मैंने स्वास्तिक बना दिए हैं, चिन्ह बना दिए हैं स्वास्तिक के। तो बस इतना करने के बाद आ गई हूँ मैं अपने पूजा घर में, और यहाँ पे देखिए अपने लड्डू गोपाल जी को मैंने जगा दिया था। तो बस इनका जो बिस्तर है वो थोड़ा सा झाड़ के और अच्छे से करके इनकी जो मच्छरदानी है ना इसको रख दूँगी जहाँ पे मैं इन, इसको रखती हूँ। तो इतना करने के बाद सारा मंदिर थोड़ा सा झाड़ पोंछ लूँगी, जैसे डेली करती हूँ। वैसे ना मैं एक दिन पहले जी, जब मेरा एकादशी का व्रत होता है तो उससे एक दिन पहले मैं ज़रूर सफाई करती हूँ मंदिर की, पूरा अच्छे से। ये जो नीचे का होता है आसन जो चौकी पे बिछा होता है ना, इसको झाड़ पोंछ मतलब दूसरा बिछा देती हूँ। और फिर सारे भगवान जी को अच्छे से स्नान कराती हूँ। मतलब पंद्रह बीस दिन में, पंद्रह दिन में आती है जब एकादशी तो ये होता है। बाकी डेली मैं सारे भगवान जी को स्नान नहीं कराती, उसमें सिर्फ गणेश जी और लक्ष्मी जी और सिर्फ कान्हा जी होते हैं जो डेली स्नान कराती हूँ। बाकी डेली मैं सारे जितने मेरे भगवान जी होते हैं ना सबको छींटा देती हूँ जल से, और फिर इनको अच्छे से पोंछ के एक साफ़ कपड़े से और तिलक कर देती हूँ। तो जो जितनी भी देवियाँ हैं उनको मैं सिंदूर से या रोली से तिलक करती हूँ, बाकी जो है चंदन और अष्टगंध से तिलक करती हूँ। तो इस तरह से मेरा ये डेली की पूजा है। लेकिन जो आज एकादशी है ना, तो इसमें थोड़ा सा बस चेंज ये हो जाता है कि भाई मुझे एकादशी का पाठ मतलब जो कथा होती है वो करनी पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए इसमें मैं अब अपने लड्डू गोपाल जी को स्नान कराऊंगी। तो यहाँ पे अष्ट कमल बना लिया है और साथ में तुलसी दल भी रख लिया है। फूल होते हैं तो फूल भी रख लेती हूँ, लेकिन फूल नहीं थे आज तो फूल नहीं रखे। तो यहाँ पे बहुत ही प्यार से लड्डू गोपाल जी को कोई भी मंत्र, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, हरे कृष्णा हरे कृष्णा, मतलब इस तरह से जो भी उस टाइम मेरे मन में आता है ना, मैं इस तरह से बोल के इनको स्नान कराती हूँ। तो यहाँ पे लड्डू गोपाल जी को स्नान करा दिया है। और देखिए वैसे तो जो वो होता है ना, जैसे दूध, दही, शक्कर, घी, इन सबसे स्नान कराना चाहिए। लेकिन पता है भाई मैं क्यों नहीं कराती, सही रीज़न मैं आपको बताऊँ ना, आज जो यहाँ पे दूध आता है ना, मुझे उसका समझ ही नहीं आता कि वो दूध है क्या है, तो इसलिए मेरा मन नहीं करता कान्हा जी को उससे स्नान कराने का। इसलिए मैं सिंपल गंगा जल में, मतलब जो पानी होता है ना नॉर्मल ताज़ा, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल के उसमें स्नान करा देती हूँ, क्योंकि मेरा अंदर से ही मन नहीं होता जो वो दूध आता है ना कि ये दूध है क्या है, तो उससे मैं नहीं स्नान कराती, बस मेरे कहने का मतलब ये है। और यहाँ पे लड्डू गोपाल जी को अभी है जैसे सावन, और तो मैंने एक बार फिर से कान्हा जी को ग्रीन कलर की बहुत ही सुंदर सी आज के दिन ड्रेस बना दी है। और आज के दिन मुझे ये होता है वो बिल्कुल चमकीली सी इन्हें ड्रेस बनाऊँ और कंफर्टेबल भी हो, जो ऐसा नहीं कि भाई उनको चुभे, चुभते नहीं है, जो नीचे का जो इसका कपड़ा होता है ना वो बहुत सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पे अच्छे से इनका कर दिया है श्रृंगार। श्रृंगार में सिर्फ तिलक ही लगाती हूँ और इनके चूड़ियाँ पहना देती हूँ, कानों में कुंडल, और फिर इनको सिंहासन पे बिठा के इनकी आरती उतार दूँगी। और भोग प्रसाद इनका अभी मैंने रख दिया, और सब में रखना होता है तुलसी दल। और आज के दिन ना तुलसी जी को भी नहीं छूना चाहिए, नहीं तोड़ना चाहिए, इसलिए मैं एक दिन पहले से ही तुलसी जी को मतलब तोड़ के रख लेती हूँ पत्ते इनके। और फिर अब मैं करूँगी एकादशी की कथा। तो आज है पुत्रदा एकादशी, तो उसी की कथा करती हूँ। और ये वाली जब मैं आपके मतलब ये पुस्तक लेके आई थी, बुक लेके आई थी, तो ये मैंने आपको बताया था, मतलब यहीं से ही लेके आई हूँ मैं अम्बाले से। और पहले जब मैं रखती थी एकादशी का व्रत, तो एकादशी का व्रत रखते रखते मुझे ना एक डेढ़ साल हो गया है। तो पहले मैं फ़ोन से ही कथा किया करती थी। उसके बाद भगवान जी को लगा दूँगी यहाँ पे भोग। और जो इस तरह से जैसे पानी को फेरना होता है ना, तो इसको बिल्कुल साफ़ सुथरी जगह पे छोड़ना होता है। तो इस तरह से मेरी हो गई थी एकादशी की सिंपल सी पूजा। भाई मैं इस तरह से ही करती हूँ। और फिर मैंने कैमरा कर दिया था बंद, पूरे दिन मैंने कुछ वीडियो नहीं बनाई। और उसके बाद आ, अब है शाम का टाइम, चार बजे हुए हैं, चार बजे हम निकले थे मार्केट के लिए। आज संडे का ही दिन है और कुछ तो ना देखो बच्चों का घूमना हो जाएगा, और दूसरा था कि भाई बच्चों के अब एग्ज़ाम आने वाले हैं, इसलिए मैं सोच रही थी कि आज ही का दिन ठीक होगा, क्योंकि त्योहारों के बिल्कुल बाद से ही इनके ना एग्ज़ाम शुरू है, तो फिर मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलने वाला था यहाँ पे आने का, और त्योहारों के लिए shopping करनी ज़रूरी थी। तो और ये देखिए, ये है राम बाज़ार, जैसे कि मैंने अभी दिखाया, और वीडियो ना Abhinav बना रहा है, तो जितना उसे जैसे बनी हुई उसने ऐसे बनाई, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा थोड़ा अच्छे से एडिटिंग करके आपको दिखाने की कोशिश की है कि मैं यहाँ पे आके shopping करती हूँ और बहुत ज़्यादा रस है। तो मतलब ये ना एक जैसे मॉल टाइप होता है ना, वो है पूरी, मतलब अंदर दुकान ही दुकान है, और कम से कम भी थ्री या फोर्थ मतलब ऊपर तक बना हुआ है ये, बिल्डिंग तक है। तो इस तरह से ये राम बाज़ार है यहाँ पे और जहाँ पे अंदर जो कान्हा जी की मूर्तियाँ रखी होती हैं ना, यहाँ पे ये चप्पल लेके नहीं आने देते हैं तो चप्पलों को बाहर ही उतारना होता है। तो मैंने यहाँ पे देखी कान्हा जी के लिए ड्रेस देख रही थी, लेकिन मुझे यहाँ पे ना पसंद नहीं आई। तो जिस दिन मैं ना जब अभी तीज के लिए ड्रेस लेके गई थी कान्हा जी के लिए तो वही सारी सेम थी तो मैंने यहाँ से फिर नहीं ली। और यहाँ पे देखिए बैठे हैं कान्हा जी। <laughs> बहुत ही क्यूट लग रहे थे भाई सच्ची। और आजकल ना सब जो आ रहे हैं ना, जो मतलब जो ले जा रहे हैं कान्हा जी को, वो इस यही रूप लेके जा रहे हैं लड्डू गोपाल का। तो उसके बाद फिर मैं बाहर आ गई थी थोड़ा सा और बाहर की साइड लगी हुई हैं ये इस तरह की देखो चारपाई हैं, छोटी से छोटी भी है, बड़ी से बड़ी है मतलब जिस तरह से के आपके लड्डू गोपाल है उसी साइज़ की सब कुछ यहाँ पे मिल जाता है। ये मानो एक छोटी से छोटी चीज़ को लेके और बड़ी से बड़ी कुछ भी पूजा से रिलेटेड अगर आपको सामान लेना हो ना तो कहीं भी इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे और सब कुछ मिल जाता है। और बिल्कुल भी आ, मतलब वो नहीं है कि बहुत ज़्यादा महँगा है, बहुत ही सही रेट पे मिलता है। तो बस मैं यहीं से जब मैं यहाँ से चली गई थी ना अम्बाला से तो मैं बहुत परेशान हुई थी वहाँ पे पानीपत में जाके भाई, क्योंकि वहाँ पे ऐसा मुझे मार्केट नहीं मिली। हो भी, होगी भी, मैं ये नहीं कहती वहाँ पे नहीं होगी, लेकिन आ, क्या कहते हैं कि मुझे नहीं पता था वहाँ पे कहाँ है, क्योंकि दो साल तो हम वहाँ पे रहे ही हैं। उसके बाद में ये देखिए ये हैं सिल्वर के बर्तन और बहुत ही सुंदर लग रहे थे वैसे तो देखने में। और इस वाली जो शॉप में ना पूरे सिल्वर कलर के ही सारे बर्तन थे। तो वैसे मैं बताऊंगी इनमें से मैंने क्या लिया क्या नहीं, वो अभी आगे आपको जब मैं आपको सारा दिखाऊंगी ना वो जब पता चल जाएगा। और बस मुझे ना ये लग रहा था इनका कि ये काले तो नहीं पड़ जाएंगे, अब भाई अब तो ये दिख रहे हैं। तो इन्होंने मुझे बोला जो यहाँ पे जो दुकान पे एक छोटी सी गुड़िया थी <laughs> मेरे से तो छोटी थी तो मैं तो गुड़िया ही बोलूँगी उसको, कि देखो यहाँ पे जो मूर्तियाँ हैं सिर्फ उन पे हमने मतलब कवर करके रखा हुआ है, बाकी ऐसे खुले ही रखे थे बर्तन नीचे की साइड, तो अगर काले पड़ने होते तो ये पड़ जाते। तो बात भी सही है, तो इसलिए मैंने उनकी बात पे विश्वास करके एक दो लिया है जो अभी आप, आपको आगे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हर दुकान पे लड्डू गोपाल जी बैठे हैं। और अभिनव ने ये बात सही की, मतलब यहाँ पे सब जितने भी थे ना सुंदर सुंदर लड्डू गोपाल बने बैठे हुए थे, तो सबकी आप मतलब वीडियो बना ली थी। ये है यहाँ पे कैश काउंटर, तो यहाँ पे ही बिल होता है, जितना मर्जी कहीं से भी आप इसमें पूरे में कहीं जितनी भी दुकान है ना सबसे बेशक सामान ले लो, लेकिन बिलिंग होगी यहीं पे आके। तो बस एक पर्ची सी पे बनाते रहते हैं, रेट लिखते रहते हैं और पैसे यहीं पे आके दिए जाते हैं। उसके बाद सबसे जो स्टार्टिंग में ही राखी का काउंटर था ना, तो मैंने यहाँ पे राखियाँ भी देखी, लेकिन यहाँ पे मुझे जो राखी चाहिए थी वो नहीं मिली। मुझे चाहिए थी चंदन वाली राखी, क्योंकि मुझे कान्हा जी के लिए भी ले ले लेनी थी और अभिनव को भी बोल रहा था कि मैं तो चंदन वाली ही पहनूंगा अब की बार।
तो वो यहाँ पे नहीं थी। फिर हम यहाँ से बहुत ही मतलब रश हो रखा था, बड़ी मुश्किल से हम यहाँ से निकले और आ गए बाहर। और ये देखिए कितनी अच्छी अच्छी ना मतलब बहुत ही अच्छे से डेकोरेट करके वो बना के रखते हैं यहाँ पे। मिठाइयाँ, चॉकलेट वगैरह बहुत ही सुंदर तरीके से। पहले ये सब नहीं होता था, अब ज़्यादा ट्रेंड में आ गई ये सारी चीज़ें। और फिर मैंने ना जो मतलब बाहर की साइड थी राम बाज़ार से शॉप, तो वहाँ से मैंने कान्हा जी की ड्रेस ली थी। तो बस इतना करने के बाद भाई हम आ गए थे घर। घर आके थोड़ा सा थक भी गई थी क्योंकि एक तो फास्ट था और फिर शाम की भी पूजा करनी थी। तो आके मैं पहले नहाई और पूजा की और फिर उसके बाद पहले इन तीनों के लिए खाना बनाया। तो घिया और आलू की सब्ज़ी बना दिया इनके लिए और अपने लिए मैं बनाऊंगी साबूदाने की खिचड़ी। देखो बहुत लोग हैं जो नहीं एकादशी के व्रत में नमक खाते हैं, लेकिन भाई मैं खाती हूँ। क्यों खाती हूँ? क्योंकि भाई आ, मतलब ये तो है नहीं कि मुझे सिर्फ मैंने बोल के रखे हुए हैं कि मुझे इक्कीस एकादशी करनी है या ग्यारह एकादशी करनी है, तो फिर भी बंदा कर ले कि चलो कोई बात नहीं, मुझे करना है भाई। मैंने ही सोचा हुआ है, अगर मैं अपने मन की बात बताऊँ, जब से मेरे से बनेंगे, जब तक मुझसे होगा तब तक मैं एकादशी के व्रत नहीं छोड़ूंगी। तो इसलिए पहले ही ऐसे रख लो, कोई नियम वियम ना लो, नियम ना लो, ताकि फिर आगे भाई शरीर आगे आगे ढलता ही है। अब जवान तो नहीं होंगे ना, आगे आगे थोड़ा बुजुर्ग ही होंगे, बूढ़े ही होंगे, तो इसी वजह से मैं नमक खाती हूँ एक टाइम। तो यहाँ पे देखिए मैंने अपने लिए साबूदाने की बना ली है खिचड़ी और बहुत ही टेस्टी लगती है ये खिचड़ी साबूदाने की। तो बहुत ही अच्छे से आलू ना उबले हुए रखे हुए थे, उनको डाल के टेस्टी लगती है, दही के साथ खा ली थी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या-क्या ख़रीद के लेके आई हूँ और चलिए बारी बारी से दिखाती हूँ। सबसे पहले तो ये है हवन कुंड, जिसके लिए मैं मतलब बहुत जगह ढूंढती रही थी, वहाँ पे भी पानीपत में भी, लेकिन ये नहीं मिल के दिया था। और मैं रेट भी बताऊँ तो ये है सौ रुपये का भाई, सबसे छोटा साइज़ है ये, क्योंकि घर में तो करना है मुझे, कहीं वैसे तो है नहीं भी पंडितों की तरह, तो इसलिए वो। और ये हैं कुछ राखियाँ, मतलब सारी कितनी सारी राखी लेके आई हूँ भाइयों के लिए। और ये है मानू के लिए, मानू अपने लिए कान्हा जी की लेके आया था छाट के। और इसमें कुछ थी चंदन वाली, मतलब दो हैं, वो मैंने नहीं निकाली क्योंकि ना फिर ना उनकी खुशबू ख़त्म हो जाती है इसलिए। तो उधर खिचड़ी भी बन रही है, साथ साथ वो भी चला रही हूँ। और एक लाई हूँ अपने कान्हा जी के लिए ये चारपाई, और ये ये भी सौ रुपये की ही आई है, तो सुंदर लग रही है ना। तो बस ये है एक चारपाई। और अभी और भी सारा सामान है, धीरे धीरे निकाल के आपको दिखाती हूँ। और ये जितना भी पन्नी वगैरह हो, हो रखी हैं वो साइड में रखती जाऊँगी। तो उसके बाद जैसे कि अगले दिन पड़ रहा है सोमवार, तो लास्ट सोमवार है सावन का, तो मैं जो उद्यापन, मतलब उद्यापन तो नहीं, लेकिन फिर भी लास्ट में जैसे माता रानी के लिए और मतलब पार्वती माता के लिए और भोले बाबा के लिए थोड़ा सा ना सामान लेके आई हूँ जो अभी दिखाऊँगी। और उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये है एक चौकी। और मैं बताऊँ, ये इतनी मज़बूत है भाई सच्ची। एक वैसे मेरे पास पहले भी है और इससे थोड़ी सी हल्की सी बस बड़ी है, वो वहाँ पे एक सौ पचास रुपये की मिली थी और ये सिर्फ अस्सी रुपये की है सच्ची। इसलिए मैंने ले ली कि तुलसी जी के पास चलो दिया लगाने के लिए ना सही रहेगी। और ये है गौ माता। बहुत दिन से मन था इनको भी लाने का, लेकिन कहते हैं ना जब जिसका टाइम होता है तभी आते हैं। तो ये देखिए, ये दो बर्तन लेके आई हूँ मैं। वो जो आपको लोटा भी दिखा रही थी ना, वो नहीं लेके आई क्योंकि भाई मैंने सोचा कि पहले यूज़ करके देख लेती हूँ, अगर काले नहीं पड़ेंगे तो ये ले लूँगी। और ये ज़्यादा महंगे नहीं है, आ, रेट इनका शायद ये कटोरी है तीस रुपये की और ये जो प्लेट है ये चालीस की है। और ये है कुछ चिप्स <laughs> ये भी मैंने आपको दिखा दिए, ये भी लेके आई हूँ। और अब आती है बारी माता के श्रृंगार की। तो जो मेरे पास मतलब घर पे नहीं था वो लेके आई हूँ, जैसे चूड़ियाँ ले आई हूँ हरे रंग की ही, बहुत ही सुंदर सी देखो चूड़ियाँ हैं। और बिंदी नहीं थी मतलब फ्रेश जो, बाकी जैसे सिंदूर है और नेल पेंट है और मेहंदी है, वो सारा कुछ था मेरे पास। और एक ये भोले बाबा के लिए परना और दो लेके आई हूँ जनेऊ, तो ये कल मुझे मंदिर में चढ़ा के आने हैं, तो ये ले आई हूँ। और ये है भोले बाबा पे जो मैं अष्टगंध से तिलक करती हूँ ना, तो वो ये भी ख़त्म हो रखा था, ये भी लेके आई हूँ। और साथ में और क्या है भाई दिखा दूँ, हाँ ये है कान्हा जी की जन्माष्टमी के लिए ड्रेस। तो दो टाइम पहनाती हूँ, एक तो सुबह में और एक जब रात में बारह बज जाते हैं ना, तो तब उनको अच्छे से जैसे श्रृंगार स्नान वगैरह सारा कुछ करना होता है तो उसके लिए। तो ये देखिए ये दो ड्रेस और एक ही पगड़ी एक लेके आई हूँ, दूसरे वाले येलो वाले की मेरे पास रखी हुई है तो मैं नहीं लेके आई। तो ये सारा सामान था जो मैं आज लेके आई हूँ। कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट करके बताना, और आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताना भाई। और उम्मीद करती हूँ कि शायद पसंद ही आई होगी। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और अगर चैनल पर नए आते हो ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करो, सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता, और प्लीज़ लाइक तो कर दिया ही करो। तो ज़रूर बताना कैसा लगा ये सारा सामान। चलिए okay, bye bye, take care, love you all.